फिलिस्तीनी प्रतिरोध गुटों ने गाजा पर युद्ध के 309वें दिन गाजा पट्टी में इजरायली कब्जे वाली सेनाओं को निशाना बनाते हुए कई अभियान चलाए। हमास के al qassam brigade ने शनिवार शाम खान यूनिस के पूर्व में इजरायली कब्जे वाले बलों पर हमला करने वाले स्थानों पर 107 मिमी रॉकेट तोपखाने के गोले दागे। al qassam ने कहा कि रॉकेटों के कारण कई क्षेत्रों में आग लग गई। गाजा पट्टी के सबसे दक्षिणी शहर राफा में al qassam लड़ाकों ने एक इजरायली सैन्य ग्रेड D9 bulldozer पर स्थानीय रूप से निर्मित tandem rocket propelled grenade Al Yasin से हमला किया। al qassam लड़ाकों ने पश्चिमी राफा में इजरायली सैनिकों से भी जमकर लड़ाई की। शनिवार को इजरायली कब्जे वाले बलों ने उसी पड़ोस में इंडोनेशियाई अस्पताल में खुद को घेर लिया, जहां al qassam प्रतिरोध सेनानियों ने इजरायली बल पर एक एंटी कार्मिक RPG और एक थर्मोबैरिक RPG firing की। मारे गए और घायल सैनिकों को निकालने के लिए इजरायली सैन्य बचाव हेलीकॉप्टर क्षेत्र में उतरे। al qassam लड़ाकों ने ताल अल सुल्तान के दक्षिण पश्चिम में अल सोवेदा गांव में एक इजरायली सैनिक पर भी हमला कर दिया। अल मुजाहिदीन ब्रिगेड और अल अक्सा शहीद ब्रिगेड सहित अन्य फिलिस्तीनी प्रतिरोध गुटों ने इजरायली कब्जे वाली सेनाओं पर हमले में भाग लिया। दरअसल हमास के लिए 20 से 25 हजार लोग काम करते हैं। इसकी तीन प्रमुख विंग हैं, जिसके कमांडर समय के साथ बदलते रहते हैं। पहली मिलिट्री विंग है, जिसे अल कासिम के नाम से जाना जाता है। दूसरी सोशल सर्विस विंग है, जिसे दावाह के नाम से जाना जाता है। तीसरी मीडिया विंग है, इसके तहत अल अक्सा टीवी और अल फतेह मैगजीन का संचालन किया जाता है। टीवी और मैगजीन के जरिए हमास अपने प्रोपेगेंडा को अंजाम देता है। इसकी एक पॉलिटिकल विंग भी है। कम जनसंख्या और क्षेत्रफल में बसे होने के बावजूद इजरायल को दुनिया का बहुत मजबूत देश माना जाता है। उसकी तकनीक, हथियार, सैन्य क्षमता और इंटेलिजेंस का कोई जवाब नहीं है। लेकिन हमास के मुट्ठी भर आतंकियों ने इजरायल को दिन में तारे दिखा दिए। जिस तरह से इस हमले को अंजाम दिया गया, उसमें इजरायल को संभलने तक का मौका नहीं मिला। जब तक वो कुछ कर पाते, हमास के आतंकी अपना काम करके वापस जा चुके थे। उन्होंने एक साथ नभ, जल और थल से हमला किया। इस खौफनाक प्लान को हमास की सबसे खूंखार brigade al Qasim ने अंजाम दिया है। इसे अज अल दीन al qassam brigade के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी स्थापना साल 1991 में की गई थी। इसे गाजा में सक्रिय सबसे बड़ा और सबसे सुसज्जित समूह माना जाता है। इसने इजरायल के खिलाफ कई बड़े युद्ध लड़े हैं।
ערוכים להמשך.